कि मेरी एजुकेशन जरूर गवर्मेंट इसकूल के अंदर हुई है और हिंदी माध्यम का विद्यारती राहों और A, B, C, D, B हो छटी कलास के अंदर हो पहली बार सीखी थी लेकिन मैंने उन विद्यारतियों को चुनोती पेश की थी और उन चुनोती को मैंने हर जगे पर है उसको पर्मानित भी किया है मैंने मेरे जीवन की जो सबसे पहले सुरुआत की थी वो पत्वारी से की थी सबसे पहले मैं हो पत्वारी लगा था उसके बाद मैं हो और मुखातिब हो रहा हूँ, इसी स्कूल के अंदर मैंने एक एक एक्जाम दिया था, असिस्टेंट कमांडेट का, उसमें मैं हो सेलेक्ट हुआ था, और उसके बाद मैं कॉलेज लेक्षरर भी मैं हो रहा था, और फिर आरेस 2012 के अंदर, 108 भी मेरी हो मेरी टाई थी, तो उसक मैं वर्तमान में हैं और राजस्तान टैसिलदार सेवा के अंदर हूँ, और वहाँ पर भी मैं एक आपको बात बताऊंगा, देखे इस्वर अपने से क्या चाता है, कब चाता है, कि अपने को जीवन में कभी भी उदास नहीं होना चाहिए, आरेस के अंदर मेरी 108 ही मेरीट और उसके अंदर मेरे को DSP मिल रहा था, लेकिन दुर भागिये ऐसा रहा कि मैं है फ़र्ष्ट वेटिंग में रह गया, थोड़ा सार मुझे दुख हुआ कि यार अपन फ़र्ष्ट वेटिंग में रह गये और उसके जिश्ट, एक मैने के बाद मैं है वो IS का एक्जाम था, दिसंबर गंदर, चार-पांस दिन दुखी रहा, लेकिन मैंने कैसे ही अपने आपको मेनेज किया, और देखिए दोस्तों, मेनेज करने का क्या बेनिपिट मिला, कि जो DSP बनना था, वो D आगे से हट गया, और मैं SP बन गया, बात यह है, कि अपन जीवन के अंदर चाहते क्या है, अपने आपको कितना डिवोट कर पाते हैं, तो आज मुझे है, वो IS के अंदर 117 मेरिट है, वो मिली, और मैं जनरल किटेगरी से हो बिलोंग करता हूँ, तो मुझे IPS मिला, मैं यहाँ पर रुका नहीं हूँ, मैं वाप मनना है, कि कम से कम में यहाँ उस इस्तान तक हो पहुंचो, कि जीवन आपको शिरफ कहा जाता है, कि 14 सी लाक योनियों के बाद में एक बार आदमी को जीवन मिलता है, तो बहुती सांदार आप लोगों को है, वो जीवन मिला है, इस जीवन को आप इंजोई कीजिए, कभी भी घमंड मत कीजिए, चाहे आप जीवन में कुछ भी बन जाओ, हमेशा बहतरीन रहिए, और आप लोगों से मैं आशा करता हूँ, कि अगले साल जब प्रोग्राम होगा, तो आप सब लोग है, वो यहाँ पर आने का मोका मिले, थोड़ी सी देर पहले मैं देख रहा था कि मा माला ही कम पड़ जाए, इतनी संख्या में यहाँ पर आना, और तब इनको है, वो रियल खुशी होगी इस कोचिंग संस्तान को, पुनहे मैं एक बार है इस कोचिंग संस्तान को, बहुत बहुत दिन्यवाद देता हूँ, हमेशा दिमाग में एक बात ध्यान रखिएगा, कि मुझे किसी मेगजीन के कवर पेज पे आना है, मुझे भी जीवन में उसी दिन खुशी होई, कि इस बार जब पीडी के उपर सब जगह पर मुझे कवर पेज पे उपर है वो, जगह मिली, ऐसी चीज हमेशा ध्यान रखना, कि मुझे क्रोनिकल पीडी सब जगह कवर पेज मिला, और आज क्रोनिकल पे प्रेम सुख डेलू के नाम से या यूटूब के उपर ने एक वीडियो चलते हैं, तो मुझे बहद खुशी होती है, आप ये अपने जीवन में ऐसे टारगेट रखना, और हमेशा युवाओं को है, वो प्रेरना देते रहना, कभी सेलेक्शन ह होने के बाद में ये मत कहना कि एकजाम बड़ा हार्ड है, हमेशा ये कहना भोती जी है, और यदि मैं कर सकता हूँ, तो आप भी एकजाम है, वो कर सकते हो, एक बार पुने, आप सभी लोगों को है, वो